जी हाँ, एक मुलाकात में आज हम आपको ऐसे शख्स से रूबरू कराने जा रहे हैं जो कि अनेकों प्रतिभाओं के धनी हैं। इतनी खूबियां इनके अंदर है कि इनका अपना बायोडाटा जो है वो लगभग पांच पेज का है। तो वो शख्स हैं रौनक जमाल सर। सर, आपका हमारे स्टूडियो में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आप पोल्ट्री जगत से जुड़े हुए हैं, साथ ही आप में शायर भी रहे हैं और इतनी सारी खूबियों को किस तरह से मेंटेन करते हैं?
जी।
रौनक जमाल सर को हाल ही में अमेरिका की हैती यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट की उपाधि मिली है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ग्रैंड ACN की खास पेशकश एक मुलाकात में। जी हाँ, एक मुलाकात में आज हम आपको ऐसे शख्स से रूबरू कराने जा रहे हैं जो कि अनेकों प्रतिभाओं के धनी हैं। इतनी खूबियां इनके अंदर है कि इनका अपना बायोडाटा जो है वो लगभग पांच पेज का है। तो वो शख्स हैं रौनक जमाल सर। सर, आपका हमारे स्टूडियो में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आप पोल्ट्री जगत से जुड़े हुए हैं, साथ ही आप में शायर भी रहे हैं और इतनी सारी खूबियों को किस तरह से मेंटेन करते हैं?
जी। देखिए, बिज़नेस ज़िंदगी की गाड़ी को चलाने के लिए बहुत ज़रूरी है, चाहे वो बिज़नेस हो या नौकरी। तो उस हिसाब से मैं पोल्ट्री से जुड़ा हूँ, लेकिन लिखना और छपना ये मेरा यानी एक ऐसा मकसद है कि मैं तो इससे बहुत ज़्यादा महज़ूज़ होता ही हूँ, आनंद उठाता हूँ, लेकिन मेरे लिखे को पढ़ने से दूसरे लोग भी आनंद उठाते हैं, महसूस होते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि आज के दौर में दूसरों को खुशी बांटना, दूसरों को खुश होने का मौका देना, दूसरों की तस्कीन का सामान मुहैया करना सबसे बहुत मुश्किल काम है। और ये काम सबसे आसानी से और बिना किसी मेहनत और ख़र्च के लेखक कर सकता है, कोई और नहीं।
लेखक की आपने बात की तो मैं दर्शकों को बताना चाहूंगी, रौनक जमाल सर को हाल ही में अमेरिका की हैती यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट की उपाधि मिली है। वह उपाधि आपको किस मकसद से मिली?
आ, मैंने एट्थ क्लास में पहली बार नाटक लिखा था, खुद ही लिखा, खुद ही डायरेक्ट किया और ख़ुद ने उसमें एक्ट भी किया था। मेरे उस वक्त जो क्लास टीचर थे सैयद खुर्शीद अली साहब, उन्होंने उसमें मेरी काफ़ी मदद की कि इसको ऐसा लिख लो, ये डायलॉग ऐसा होना चाहिए, ये सीन ऐसा होना चाहिए। एक्टिंग में तो मैं काफ़ी यानी मज़ा हुआ था चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पे, दूसरे लोगों के साथ ड्रामे में काम भी करता था तो उसमें मुझे तकलीफ़ नहीं हुई। लेकिन उस ड्रामे को इतना पसंद किए और चूँकि मैं कोल्हापुर ज़िला अमरावती की नवाब फैमिली से बिलोंग करता हूँ। तो हमारे यहाँ पे हवेली में भी इस तरीके के प्रोग्राम मुशायरे, नशिस्तें, अदबी नशिस्तें होती रहती थी क्योंकि दादा, वालिद साहब वगैरह सब साहित्य से जुड़े हुए थे। तो मेरी बहुत हौसला अफजाई हुई और छोटी जगह होने के बावजूद ग्राम पंचायत वहाँ तब भी थी, अब भी है। सरपंच इतने खुश हुए और जो एक डॉक्टर गायकवाड़ चीफ गेस्ट थे सरकारी दवाखाने के, इन लोगों ने उन्नीस सौ अड़सठ में मुझे दो दो रुपये इनाम से नवाजा था कि बहुत अच्छा नाटक है करके। मुझे बहुत हौसला मिला और फिर मैंने लिखना बंद नहीं किया, कुछ ना कुछ लिखता रहता था, लिखता रहता था। और जब मैं टेंथ क्लास में आया तो मेरी कहानियाँ अखबार वगैरह में छपती रहती थी, लेकिन उसमें मुझे ज़रूरत पड़ती थी, कभी अपने किसी टीचर से सहायता ले लिया, कभी वालिद साहब को दिखा के ले लिया। लेकिन जैसे ही एक अफसाने में एक विधा है अफसानचा, जिसको लघु कथा बोलते हैं हिंदी में। डॉक्टर जोगेंद्र पाल साहब रशिया में अंग्रेज़ी पढ़ाया करते थे और वो रिटायर होके आए तो मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी औरंगाबाद में एचओडी हो गए। तो उन्होंने ये लिखना शुरू किया, तो उर्दू टाइम्स, इनकलाब अखबार वगैरह में उनका आता था, तो मैंने भी कोशिश किया। और 10 अक्टूबर 1972 को इनकलाब के गोशे अदब में मेरी पहली, अब पहला अफसानचा, पहली लघु कथा शाये हुई, इंटरव्यू, और उसको इतना पसंद किया गया तो मेरी हिम्मत भी बढ़ी, मैंने और लिखना शुरू किया। तो हर हफ्ते किसी न किसी अखबार में मेरी अफसानचे छपने लगे, बाद में फिर रिसाइल में भी छपने लगे। उस ज़माने में शमा, बीसवीं सदी, रूबी, ऐसे रिसाइल में छपना बोले तो बड़े बड़े लोग छपा करते थे, उसमें बड़े राइटर, इंटरेस्ट होता था।
और लोगों को काफ़ी इंटरेस्ट भी होता था।
लेकिन वो अफसानचे को इतना पसंद करने लगे, इतना कि आज जब भी अफसानचे का जिक्र होता है तो लोग बोलते हैं कि कुछ नए लिखने वाले जो हैं, नए भी बहुत नए नहीं, जो पंद्रह बीस साल से लिख रहे हैं, वो बोलते हैं जमाल साहब हमने आपको पढ़कर लिखना सीखा है, तो इतना मानते हैं। और अफसानचे पर तकरीबन हिंदुस्तान में छः लोगों ने पीएचडी की डिग्री हासिल की है।
तो अभी जो आपको अमेरिका में हैती यूनिवर्सिटी से जो मिला है डॉक्टरेट की उपाधि, वो लेखक के तौर पर।
जी, वो उन्होंने यही कि उनकी एक टीम है यहाँ पे इंडिया में बैठी हुई, उसके head of the department doctor Aqeel Ahmad Sheikh हैं। तो वो ऑब्जर्व करते हैं कि कौन उर्दू साहित्य में अभी नया काम कर रहा है या नया कारनामा कर रहा है या कौन अच्छा काम कर रहा है। तो मैं एक बर्रे सग़ीर का उपमहाद्वीप का ऐसा शख्स हूँ, उर्दू में जितनी भी सिनफ़ें हैं, विधाएँ हैं, मैंने बच्चों के लिए भी लिखा है, अफसाने भी लिखी है, कहानी भी लिखी है, ड्रामे भी लिखे हैं, इंशाइया भी लिखे हैं, दीगर शायरों और अदीबों के किताबों पे लेख भी लिखे हैं, आलेख भी लिखे हैं और कभी कभी शायरी भी कर लेता हूँ। तो इस साल मेरा एक ड्रामा कंपटीशन में भी मुझे फ़र्स्ट प्राइज़ मिला। मेरी एक किताब कोरोना के रंग, जिसमें मैंने कोरोना के पीरियड में पहले लॉकडाउन में सारी विधाओं में लिखा था, उसको बंगाल की गवर्नमेंट ने पंद्रह हज़ार रुपये का इनाम और अहमद जमाल हाशमी अवार्ड दिया। और सबसे बड़ी बात कि मैंने उर्दू साहित्य को, उर्दू अदब को एक नई सिन्फ, एक नई विधा दी है, बचकांचा। क्योंकि आजकल बच्चों के पास में इतना ज़्यादा तालीम का, एजुकेशन का लोड हो गया है और उनके पीठ पर ऐसा बस्ता लाद दिया गया है कि उनको साहित्य से वो दूर हो गए। अब जब बच्चे साहित्य से दूर हो गए तो साहित्य से बच्चों के दूर होने की वजह से बच्चों के जो रिसाले, जो मासिक पत्रिकाएँ निकलती थी, धीरे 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 वो बंद होने लग गई है। और अगर हमको बच्चे साहित्य के रूप में या पाठक के रूप में नहीं मिलेंगे तो उर्दू अदब कहाँ जाएगा, उर्दू साहित्य कहाँ जाएगा। तो मैंने जब बच्चों से मिलता हूँ ऑल इंडिया लेवल के ऊपर सेमिनारों में, इसमें और ख़ास तौर से ये सेमिनार्स दिल्ली, मालेगांव, नासिक, जलगांव वगैरह में बहुत होते हैं, क्योंकि वहाँ उर्दू भी बहुत है और बहुत अच्छे साहित्यकार लोग हैं, वहाँ से रिसाले भी निकलते हैं। तो बच्चे बताते हैं, सर अब स्कूल की पढ़ाई इतनी ज़्यादा हो गई कि ऐसा चार पाँच पेज की कहानी पढ़ने के लिए हमारे पास समय नहीं है, हमारे पेरेंट भी मना करते हैं, टीचर्स भी मना करते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना बच्चों के लिए भी लघु कथाएँ लिखी जाए छोटी छोटी। जब मैंने उसमें तबा आजमाई शुरू की, लिखना शुरू किया, तो मुझे कामयाबी मिली। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस सिन्फ को एक, इसको एक विधा, नई विधा के तौर पे पेश करूं, और मैंने उसका नाम रख दिया बचकांचा। जैसा हम जब कुछ बातें करते हैं ना बड़े लोग आपस में, तो कुछ ऐसी बात बोल देते हैं तो हम एक दूसरे को क्या बच्चों जैसी बातें कर रहे हैं। तो मैंने बिल्कुल वो बच्चों के सोच में जाके, बच्चों के लेवल पे जाके वो, वो कहानियों को सोचा।
इसलिए उसका नाम बचकांचा।
मैंने उसका नाम रख दिया बचकांचा। और जब मेरे पास में सौ सवा सौ बचकांचे जमा हो गए तो 2019 में एक इंटरनेशनल बाल साहित्य पे दिल्ली में सेमिनार हो रहा था। गुल बूटे एक बम्बई से उर्दू का बच्चों का रिसाला निकलता है, उसकी सिल्वर जुबली थी। सैयद फारूक साहब उसके मुदीर हैं और मेरे बड़े अच्छे मरासिम हैं उनके। तो जो उन्होंने वर्किंग कमेटी बनाई थी पाँच लोगों की एक, उसमें एक मैं भी था। तो हम बार बार दिल्ली जा रहे आ रहे थे। तो मैंने लगा कि रौनक इस पर कंट्रोवर्सी तो खूब चल रही बचकांचे को लेके, क्यों ना मैं अपनी एक किताब तरतीब दे दूं और इतने बड़े सेमिनार में, इंटरनेशनल सेमिनार में, जिसमें अमेरिका, सऊदी अरब, जापान वगैरह से लोग आ रहे हैं, और यहाँ अगर उसका इजरा होता है तो ये बचकांचा जो सिन्फ है इसकी बात दुनिया के कोने कोने तक जाएगी। जब मैंने उसमें से कहानियों को अलग किया तो साठ कहानियाँ जब मैंने चूज़ किया कि बच्चों के लिए साठ कहानियाँ बेहतर है, तो इत्तेफाक हुआ कि हर कहानी में दो ही कैरेक्टर, बाप और बेटा। तो मैंने किताब का नाम रख दिया अब्बा जान, और वो छपी। और दिल्ली यूनिवर्सिटी में, तीन यूनिवर्सिटी में, दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी प्रोग्राम था, जेएनयू में भी था, और आपके गालिब एकेडमी में उसका इख्तिताम हुआ, ऐवान उर्दू में उस सेमिनार का इफ्तिताह हुआ, और जामिया मिलिया इस्लामिया में भी एक प्रोग्राम था। तो वो किताबें हाथों हाथ ली गई।
बीच में
और जो कंट्रोवर्सी चल रही थी वो ज़बरदस्त चली वहाँ पे, क्योंकि दिल्ली में भी उर्दू का बहुत बड़ा मकाम है और दिल्ली उर्दू एकेडमी है। लेकिन इस बार अभी चार महीने पहले उत्तर प्रदेश उर्दू एकेडमी ने अब्बा जान को दस हज़ार रुपये का इनाम अवार्ड दे करके मोहर लगा दी कि ये सिन्फ है, बचकांचा को मानना चाहिए, उसको यानी मान्यता मिल गई है।
आपकी मेहनत, कोशिश आपकी सफल हुई।
जी जी। तो
मैं पूछना चाहूँगी, आप साहित्य विधा से जुड़े हैं, साहित्यकार हैं, लेखक हैं। कोई भी साहित्य और लेखक या काव्य हो, वो उर्दू के बिना अधूरा होता है। उर्दू उसमें किस तरह से जान डाल सकती है, जाल डालती भी है?
देखिए, चाहे वो हिंदी वाले हो, अंग्रेज़ी वाले हो, जब भी बात होती है या पार्लियामेंट हो अपनी या लोकसभा हो, तो राजनीति पे बहस हो रही, ये हो रही, लेकिन शेर उर्दू का ही सुनाएंगे, चाहे वो अटल बिहारी वाजपेयी जी हो या चाहे हमारी सुषमा स्वराज जी हो।
हम्म।
आपने सुना होगा क्योंकि आप तो इसी फील्ड से जुड़ी हुई हैं। तो उर्दू जो है हिंदुस्तान की गंगा जमुना तहजीब है और उर्दू में जो मिठास है, जिसको उर्दू में कहते हैं शीरीनी, वो किसी और दूसरी भाषा में नहीं है। क्योंकि जब हिंदी वाला भी जब भाषण देता है, अपनी स्पीच दे रहा है, अपने जज्बात को खोल के रख रहा है, तो वो उसमें वज़न पैदा करने के लिए उर्दू शायर का शेर, उर्दू शेर ज़रूर इस्तेमाल करेगा। जैसा कि मैं जब कोई अपनी स्पीच शुरू करता हूँ या अपनी तकरीर शुरू करता हूँ, तो लोगों की तवज्जो अपनी तरफ मरकूज़ करने के लिए एक दो शेर मुलाहिज़ा फरमाइए कि अर्ज़ है कलाम से पहले मुस्कुरा दो सलाम से पहले, बस इतनी सी दुआ दे दीजिए, थक ना जाऊं मुकाम से पहले।
बहुत खूब, बहुत।
तो क्या होता है कि आदमी बिल्कुल अटेंशन हो जाता है, अट्रैक्ट होता है कि जिस शख्स ने इतना अच्छा शेर पढ़ा है उसकी उसकी बात को सुनना चाहिए।
हम्म, और शुरुआत की है इतने अच्छे। हम्म।
और जैसे ही मैं इख्तिताम पे पहुंचता हूँ, कल ही मैं रायपुर में अजीज़ पब्लिक स्कूल के एनुअल फंक्शन में था, सारे बच्चे बैठे हुए नाइन टेन एलेवन सब ट्वेल्थ के। तो जब मैं इफ्तिताह मैंने वहीं से की थी और इख्तिताम के लिए भी मेरे पास में ये है, मैंने बच्चों को मुखातिब करके कहा कि इसमें एक एडवाइस है, आप ये दो शेर को सुनिए और अपनी ज़िंदगी में हमेशा इस शेर पे तवज्जो दीजिएगा कि बन के गर वाकिफ़ आदाब सफ़र जाओगे, मेरा ज़िम्मा है कि तूफ़ान से गुज़र जाओगे, हुस्न अखलाक का दामन न छूटे है रौनक, वरना दुनिया की निगाहों से उतर जाओगे।
बहुत अच्छा, आपका नाम भी उसमें शामिल।
जी।
और जो आप अभी जो हाल ही में जो आपको जो अवार्ड मिला है, उसके लिए भारत सरकार का क्या रुख रहा, उन क्या किया उन्होंने?
नहीं, उसमें भारत सरकार का नहीं है, हैती यूनिवर्सिटी की टीम में वही बता रहा था कि अकील साहब ने जब ये उनकी टीम ने देखा कि इस शख्स को इतने अवार्ड मिल रहे हैं, इतना बड़ी ये है, तो वो लोग किसी से बायोडाटा नहीं मंगवाते, वो खुद ऑब्जर्व करते हैं कि कहाँ से कौन सी किताब छपी, वो किताब लेंगे, उसका मुताला करेंगे, उसकी पढ़ाई करेंगे और फिर वो राब्ता करते हैं। तो मुझे फ़ोन आया कि आपका हमने ऐसा ऐसा पूरा हिस्ट्री आपकी हमको मालूम पड़ी और आपने पचास साल अपनी ज़िंदगी के उर्दू अदब को दिया है। तो हमने फ़ैसला किया है कि इस साल हैती यूनिवर्सिटी ओपन यूनिवर्सिटी अमेरिका आपको क्यों ना फ़िलासफ़ी की डिग्री, पीएचडी की डिग्री, डॉक्टरेट की डिग्री प्रदान करें, तो आप अपने नाम के आगे डॉक्टर भी लगा सकोगे और एक तरीके से इज़्ज़त अफजाई है। और हैती यूनिवर्सिटी आपको डॉक्टरेट की डिग्री प्रदान करके गौरवान्वित महसूस करेंगी, अपने आप पे फ़ख्र महसूस करेगी। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि ये तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि कोई अगर रविशंकर यूनिवर्सिटी मुझे देती तो भाई लोकल है, यहीं की है, जमाल साहब की कोई अप्रोच होगी गवर्नर वगैरह से और मिल गई।
हम्म, हम्म, अपने ही।
मगर हैती में मुझे कौन जानता है, अमेरिका में कौन मुझे जानता है। मगर उन लोगों ने इतना ज़बरदस्त ऑब्जर्वेशन के बाद में मेरा इंतखाब किया और अकेला मुझे ही नहीं मिली है, आठ लोगों को पीएचडी मिली है और दो लोगों को डिलीट मिली है इंडिया से। मगर मध्य भारत में छिहत्तर साल में मैं इकलौता आदमी हूँ जिसको ये डिग्री मिली है।
बहुत बहुत हम आपको मुबारकबाद देते हैं।
जी शुक्रिया।
आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि क्या है?
देखिए, मैं हूँ महाराष्ट्र अमरावती डिस्ट्रिक्ट में एक छोटा सा गांव है खोलापुर, उसी से लग के दो छोटे छोटे गांव हैं रनवचन और धानोरा, जहाँ के हम मालगुजार हैं। नवाब फैमिली से मैं बिलोंग करता हूँ।
परिवार में कौन कौन है?
परिवार में तो मेरे हम पति पत्नी तो है ही, मेरे दो भाई हैं, दो बहनें हैं, चाचा है, फुफियाँ हैं। मेरी ननियाल जलगांव की है और जब मैं पैदा हुआ जलगांव में उन्नीस सौ चौपन में, तो पहली जो पार्लियामेंट थी उसमें मेरे नाना स्वतंत्र सेनानी थे, फ्रीडम फाइटर होने की वजह से उनको टिकट मिली और वो जलगांव के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुने गए। तो मुझे ये भी बड़ी फ़ख्र की बात है कि मैं एक सांसद के घर पैदा हुआ।
अभी आपने अजीज पब्लिक स्कूल का नाम लिया था। अजीज पब्लिक स्कूल कहाँ कहाँ संचालित होती है? आपके द्वारा संचालित
अजीज़ पब्लिक स्कूल जो है, मेरी ससुराल जो है राजनांदगांव की है और आईबी ग्रुप का आपने नाम सुना होगा, तो बहादुर अली साहब, सुल्तान अली साहब, इन्होंने जब सोचा कि कुछ ऐसा काम किया जाए जिसमें पब्लिक का भला हो और क्या हो, तो उस पर जब हम लोग बैठे और हम लोगों ने सोचना समझना शुरू किया तो ये बात आई आपस में हम दोनों के कि क्यों ना हम तालीम पे तवज्जो दें, क्योंकि मुस्लिम समाज जो है तालीम से बहुत पिछड़ा हुआ है और अगर एक बच्चा किसी फैमिली का एजुकेटेड हो जाता है तो उसकी नस्ल सुधर जाएगी।
जी जी, बहादुर सर।
और ये तय हुआ फिर कि स्कूल खोली जाए। फिर ये हुआ कि, कि स्कूल का क्या नाम हो, तो मेरे जो फादर इन लॉ है उनका नाम अब्दुल अजीज़ था, तो अजीज़ पब्लिक स्कूल उसका ये किया गया।
कहाँ कहाँ संचालित होती है?
अभी हमारे पास में छत्तीसगढ़ में उन्नीस ब्रांचेस है, durg में जुनवानी में है, रायपुर में मोहा में है, शंकर नगर में है, रायपुर में ट्वेल्थ तक है।
कौन सी क्लास तक की है?
राजनांदगांव में ट्वेल्थ तक है, durg में एट क्लास तक है, कवर्धा में भी एट क्लास तक है आपके, और महासमुंद है, ये है सब उधर राजनांदगांव में भी दो ब्रांचेज हैं।
एक पर्सनल सवाल पूछना चाहूँगी, आप इतने अच्छे पृष्ठभूमि से हैं और अनेकों प्रतिभाएँ आपके अंदर में हैं, साहित्यकार, लेखक, कवि अलग, एक अच्छे टीचर, एक पोल्ट्री जगह से जुड़े हैं।
जी पूछिए।
आपकी पत्नी, घर वाली का कैसा आपको सहयोग मिलता है?
आ, क्या है, वो भी काफ़ी पढ़ी लिखी है, बीएससी एलएलबी है। बिजनेस वगैरह में तो उसकी बहुत मदद मिलती है क्योंकि वो एक बिजनेस फैमिली से है तो बिजनेस माइंडेड है, लेकिन साहित्य से उनका कोई लेना देना नहीं। तो थोड़ा सा यहाँ कभी कभी हम दोनों में <laughs> क्योंकि मैं मुझे बाहर जाना पड़ता है बार बार, ऑल इंडिया लेवल पे सेमिनारों में जाना है, तो कभी कोई प्रोग्राम्स में जाना है, तो थोड़ा सा, और फिर अभी एज हो गई, बाईपास हो गया, ये है, हर पत्नी को अपने पति से मोहब्बत होती है, तो वो ये देखती है कि अब बाईपास वगैरह हो गया, इतना नाम कमा लिए, अब ये ज़रा टूर कम करो, बाहर जाना आना कम करो और अकेले मत जाओ, उनको बोलो साथ चलो, तो वो भी एक बड़ी परेशानी है <laughs> क्योंकि वहाँ हमारी जो दुनिया होती है साहित्यकारों और शायरों की एक अलग दुनिया होती है, उसमें अब एक गैर साहित्यकार को टाइम एडजस्ट करना बड़ा मुश्किल काम है, और होटल में बंद कर देना तो वो जेल से भी ख़तरनाक काम है।
टकरार हो जाती हम्म।
तो मैं अवॉइड भी करता हूँ ले जाने से, और थोड़ा बस वहाँ आके हम दोनों में थोड़ी सी एक, और उसमें भी मैं देखता हूँ कि वो मेरा भलाई चाहती है, क्योंकि मेरी तबीयत की वजह से उम्र हो गई, क्योंकि जब इन्होंने डिग्री प्रदान की तो सबसे पहले मुझे मिली, क्योंकि जो दस लोग थे
हाँ। उम्र हो गई, दर्शक सुनेंगे कि उम्र हो गई, ऐसा लग नहीं रहा है कि आप
<laughs> तो उन्होंने, अकील साहब ने जब मेरा इंट्रोडक्शन दिया, वो दस लोगों में पहला नाम मेरा अनाउंस किया, और जैसे ही मैं खड़ा हुआ तो उन्होंने बताया कि ये शख्स की उम्र सत्तर साल की है और इसने अपने ज़िंदगी के सत्तर सालों में से इक्यावन साल उर्दू अदब को दिया है, इसलिए हैती ओपन यूनिवर्सिटी इनको आज पीएचडी देने जा रही है। तो लोगों ने भी बाद में पूछा, वाकई आपकी उम्र सत्तर साल की है?
आखिरी में सवाल पूछना चाहूँगी, कभी राजनीति ज्वाइन करने का नहीं सोचा आपने या राजनीति से ऑफर नहीं आया?
देखिए, क्योंकि मेरे ब्लड में राजनीति है, पैदा मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के घर हुआ, मेरे दादा भी स्वतंत्र सेनानी थे और उन्होंने गांधी जी, नेहरू जी और कलाम साहब के साथ जेल भी गए, तो बहुत बड़ा योगदान, यानी वो राजनीति में राजनीति में थे, इसीलिए भारत को आज़ाद कराने में उन्होंने अपना योगदान दिया, तो मेरे ब्लड में भी है। और मैं यहाँ आया तो कुछ ऐसा सर्कल भी मिल गया था मुझे, बहादुर अली सारानी, हलीम हनीफ भिंडसरा, सलीम कुरैशी वगैरह, तो उन्होंने मुझे अपने साथ जोड़ लिया। और फिर बाद में हमने सरोज जी के कहने से भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की और काफ़ी बीस साल भारतीय जनता पार्टी को सेवाएं भी दिए। लेकिन वही है कि अब मैडम चाहती है कि सात बजे घर में रहो और राजनीति के जो प्रोग्राम होते हैं वो सात नहीं हाँ घर में रहो, तो मैंने थोड़ा सा अब इससे किनारा कर लिया।
हेड ऑफ the department चाहता है कि आप साथ ग्रैंड एशियन के दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि अभी वर्तमान का जो दौर चल रहा है, जो बच्चे हैं सोशल मीडिया ये सब में लग करके तहजीब को भूलते जा रहे हैं। चंद शब्दों में ग्रैंड एशियन के माध्यम से उनको कुछ संदेश दे दें।
देखिए, साहित्य एक ऐसी चीज़ है जो तहज़ीब सिखाती है और इसीलिए साहित्य को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आजकल बच्चों को साहित्य से दूर किया जा रहा है, तो मैं ग्रैंड news के चाहने वालों से और ग्रैंड news को देखने वालों से मेरी एक हाथ जोड़ के विनती है कि बच्चों को साहित्य से दूर मत करो। उनको एक उनके जो 24 घंटे है, जो स्कूल की पढ़ाई का वक्त है, जो खेल कूद का वक्त है, उसके अलावा थोड़ा सा आधा घंटा उनको साहित्य भी पढ़ने दीजिए, क्योंकि साहित्य से जनरल नॉलेज बढ़ती है जो उनको फ्यूचर में बहुत काम आएगी, और साहित्य तमीज़ सिखाती है, अखलाक सिखाती है। क्योंकि मेरा एक स्लोगन है कि तुम अदब को अपनाओगे तो अदब आपको अपनाएगा और अदब सिखाएगा।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे स्टूडियो में आने का, अपना कीमती वक्त हमें देने का।
मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे जो इज़्ज़त बख्शी है, मैं तहे दिल से, अमीक दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आदाब।